हेलो, गुड मॉर्निंग, कैसे हैं आप सब? बजे हुए हैं सुबह के दस और मैं यहाँ पर आपको हाथ से कैसे हम गर्म कपड़े धोते हैं आज आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ। तो सबसे पहले मैंने टब में मतलब ताज़ा पानी ले लिया है, क्योंकि अभी अभी पानी आया था और ताज़ा है, बिल्कुल ऐसा लग रहा है कि ये बिल्कुल गरम गरम पानी है। उसके बाद जब गर्म कपड़े धोते हैं, ऊन के कपड़े धोते हैं, तो मैं सबसे पहले उसमें ईजी मिला लेती हूँ, क्योंकि ईजी मिलाने से कपड़ों की चमक बरकरार रहती है। और उसमें थोड़ा सा मैं सरफ भी मिला लूँगी, क्योंकि जो पानी है वो बिल्कुल मीठा नहीं है, थोड़ा सा खारा पानी है, इसकी वजह से इसमें सरफ भी डालना ज़रूरी होता है। एजी एजी में कपड़े अच्छे से नहीं वॉश होते हैं, उनका मैल वगैरह अच्छे से नहीं निकल पाता। तो इसका झाग देख सकते हैं बन चुके हैं। उसके बाद मैं इसमें जो भी गर्म कपड़े मुझे स्वेटर वगैरह या बच्चों के कपड़े जितने भी हैं उनको अच्छे से भिगो कर रख दूँगी। आप देख सकते हैं सभी कपड़ों को मैंने भिगो कर रख दिया है, क्योंकि इस तरह के कपड़े अगर आप मशीन में धोते हैं तो जल्दी ख़राब हो जाते हैं। तो मैं आज आपके साथ हाथ से ही कपड़े धोकर दिखाऊंगी कि मैं कैसे धोती हूँ कपड़े। अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर देना और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना। इसी तरह की और वीडियो आपको हमारे चैनल पर अच्छे से देखने को मिलेगी। और अब आप देख सकते हैं लगभग पंद्रह से बीस मिनट तक इन कपड़ों को मैंने ऐसे ही छोड़ दिया था सरफ में और उसके बाद मैं आ गई हूँ बाथरूम में और इनको अच्छे से यहाँ पर धोऊंगी, क्योंकि आज हमने बिल्कुल अभी पानी भरा हुआ है तो बिल्कुल ताज़ी पानी है और अच्छे से इसमें जो भी अगर कुछ मैल के कपड़े हो जाते हैं तो सोप वगैरह लगाऊंगी तो वो अच्छे से लग भी जाएगी। तो यहाँ पर मैं सबसे पहले अपनी बेटी का ही कोट धोने स्टार्ट कर रही हूँ। ये वूलन का कोट है और जो छोटे बच्चे होते हैं अक्सर कोट को गंदा कर देते हैं जल्दी ही, एक दिन में ही वो काफ़ी मैल के हो जाते हैं। तो यहाँ पर मैं रिन की साबुन का भी यूज कर रही हूँ, क्योंकि इसमें इनका पहले बताया था कि खारा पानी है वो अच्छे से नहीं निकल पाता जो मैल वगैरह होता है। तो थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए रिन साबुन से मैं अच्छे से इसे साबुन लगा लूँगी। खारे पानी की वजह से साबुन भी इसमें अच्छे से नहीं लगती है, थोड़ा सा ज़ोर लगता है। और उसके बाद इसमें हम ब्रश लगाएंगे। साबुन सारे कपड़ों को लगाने के बाद इसको अच्छे से ब्रश से रगड़ लेंगे ताकि जितना भी मैल चिकट वगैरह होती है वो अच्छे से निकल जाए।
इस तरह से मैं सभी कपड़ों को अच्छे से साबुन लगा लूँगी, आप देख सकते हैं। और जो कपड़ों को साबुन लग जाती है उनको मैंने एक साइड में रखते जा रही हूँ। उसके बाद हम एक बाल्टी में या किसी भी टब में पानी लेंगे, क्योंकि साबुन अच्छे से नहीं निकल पाता तो आप दो तीन बार अच्छे से साबुन निकालें ताकि जो कपड़ों में साबुन होता है वो अच्छे से निकल जाए। इस तरह से आप देख सकते हैं कि मैंने सभी चीज़ों को साबुन लगा ली है और साबुन लगाने के बाद मैं इनको अच्छे से साफ़ पानी में निकालूंगी। दो तीन बार हम पानी में निकालेंगे तब जाके ये कपड़े अच्छे से साफ़ होंगे और उसके बाद इन्हें हम अच्छे से निचोड़ने के बाद सुखा देंगे। तो थी आज की छोटी सी वीडियो, कैसी लगी ज़रूर बताना, अच्छी लगे तो लाइक करना और ज़रूर बताना कि किस टॉपिक पर वीडियो देखना चाहते हैं। Thank you for watching our video.